दूस्तो अनिस्चितिताओं से भरे इस दुनिया में कभी भी कुछ भी हो सकता है चाहें आप लाग जतन करें सुरक्षित रहने की पर आपका हर दाव उल्टा ही पड़ेगा सायदा आपको मेरी ये बात अभी बेतो की या फिर बेवकू पाना लगे पर मेरा ये ख्याल यो ही ने बन गया आज से लगबख साथ साल पहले मेरा एक छोटा सा चार जन का हस्ता खेलता परिवार था जो महेज महेने भर में ही तबह हो गया चार जन का परिवार वो परिवार अब सिमट कर दो जन का ही रह गया है मैं और मेरी धरम पतनी संदिया जिसे जिन्दा रखने के लिए मुझे हर रात खोन की खुराक का इंतिजाम करना पड़ता है दरसल मेरे इस बोरे वक्त की सुरुआत हुई आज से लगबग साथ साल पहले सन दो हजार सोला में जब मैं अपने परिवार के साथ मेगाले के सुबंसा कलोनी में सिफ्ट हुआ भारत का ये बादोलों से घिरा रहने वाला राज्य अपनी खुबसूरती बादियों के लिए दुनिया भर में चर्चित है और इसी खुबसूरत बादियों के बीज मौजूद था हमारा अपार्टमेंट पूर्णिमा जिसके तीसरे माले पर था हमारा अपना फ्लैट 013 पूर्णिमा अपार्टमेंट की सबसे जो अच्छी बात थी वो ये थी कि यहाँ पर बहुत ही सांती थी मसलन यहां किसी भी परकार का कोई भी सोर सराबा नहीं था उपर से स्चिक्योर्ट भी बहुत ज़्यादा टाइट थी यानि की कुल मिलाकर सब कुछ ठीक ठाकी चल रहा था पर महस तेन से चार दिनों में ही अपार्टमेंट की सुकून भरी सांती रात होते ही डरावनी खामोसी में बदलने लगी दरसल हमें कुछ ही दिनों में ये एहसास हो गया की दिन में भी पूरे अपार्टमेंट में ना के बराबरी चहल पैल रहती थी और यही सांती रात के स्या अंधेरी के साथ मिलकर एक तरावनी सुरत एक त्यार कर लेती थी खेर अभी हम अपने नए घर को सजाने सवानने में ही मसरूफ थे किसी बेच कब हमारी तहरीच पर एक बड़ी मुसीबत ने तस्तक दे दी दरसल पांच भी रात को जब हम लोग सोने ही जा रहे थे कि तभी मेरे बेटे पुलकित को एक आएक खोन की उल्टेया होने लगी जिसे देख कर जहां पुलकित के मा अपने सुधबुत खो बैठी तो वही मैं भी बेहद घबरा गया था फिर जब मेरी बड़ी बेटी सुनेना ने रोतवे कहा कुछ करो पापा तब चाकर मुझे एहसास हुआ कि ये वक्त ऐसे घबराने का नहीं है मैंने फॉरेनी पुलकित को गोद में उठाया और बिना देरी किये उसे नजदे की हॉस्पिटल लेकर पहुँचा जहां आनन फानन में पुलकित को एमरजेंसी में एडमिर तो कल लिया गया पर जैसे मैंने बिलिंग काउंटर पर अपने घर का एडरस लिखवाया तो उसके अगले ही पल उन्होंने मुझे पुलकित को वहां से ले जानी को कह दिया जिस पर मैं उन पर बहुत ही भड़का मेरे भड़कते ही वो लोग पुलकित को हॉस्पिटल के मैंगेट पर छोड़कर चले गए खुल से लद्बत मेरा बेटा अब बेसुद हो चुका था मैंने एक बार फिर अपने बेटे को अपनी बाहों में उठाया और दूसरे अस्पताल की तरफ चल पड़ा पर जब दूसरे अस्पताल में भी ठीक पहले अस्पताल वाला बड़ताओ किया गया तो मैं बुरी तरह से तूट गया मैंने उन डॉक्टर के हाथ पहर भी जोड़े यहां तक कि उनके जोटों पर अपनी नाक तक रगड़ी पर उन जालमों का दिल नहीं पसी जा आखिरकार मजबूरन मुझे अपने बेसुद बेटे को लेकर वहां से भी निकलना पड़ा अभी मैं उस अस्पताल से निकला ही था कि तभी किसी ने पीछे से आवाज देते हैं आपके बेटे को पूर्णी माई बचा सकती है उसके इलावा कोई भी नहीं ये सुनते ही मैं पीछे पल्टा तो मैंने देखा कि उसी अस्पताल के एक नर्स खड़ी है उस नर्स पर नजर पड़ते ही मैंने उस से पूछा कौन से अस्पताल में मिलेगी पूर्णी माजी जिस पर उस नर्स ने कहा कि आपके घर पर आप चल दे से अपने घर पहुँचे उसके इतना कहते हैं मैं पागल बिना को सोचे समझे अपने बेटों को लेकर अपने घर की तरफ चल पड़ा उस नर्स से ये भी ने पूछा कि पूर्णी माजी को मेरे घर का पता मालूम भी है या फिर नहीं खर घर पहुँचने के बाद अब मुझे इंतिजार था तो पूर्णी माजी के आने का पर रात से सुबा हो गई और सुबा से फिर रात पर अभी तक पूर्णी माजी ने आई थी वहीं पर मेरा बेटा अभी भी बेसुद पड़ा हुआ था पर अच्छी बात तो ये थी कि उसकी सांसे अभी भी चल रही थी संद्या और सुनेना भी गुमसम पुलकित के सिरहाने किसी चमतकार की आस में बैठ हुए थे किसी भीच घर की दोर बैल बजी दोर बैल के बज़ते ही मैं तुरंती दर्वाजी की तरब दोड़ा इस सुमेद में की डॉक्टर पूर्णमा जी आई होंगी पर जब मैंने दर्वाजा खोला तो मैं एक बार फिर मायूश हो गया क्योंकि दर्वाजा पर 010 फ्लैट की एक मेड खड़ी थी इस से पहले में उस मेड से कुछ पूस्ता कि वो मेड से बोली साहिब मैंने सुना है कि पुलकित बाबा की तवित बहुत ज़ादे खराव हो गई है जिस पर मैंने उसे जवाब देते हैं कहा हाँ है तो पर चिंता वाली बात नहीं है वो ठीक हो जाएगा मेरे इतना कहते ही वो मेड बोली पुलकित बाबा की आज आखरी रात है अब उस मेड की ये कहते ही मेरे गुसे का पारा एक तम से चड़ गया पर जवागिले ही पल उस मेड ने कहा पर आप फिकर मत करो मजे पता है कि पुलकित बाबा कैसे ठीक होंगे आप बस मैम साब से मेरी बात करा दो तो ये सुनकर मेरे गुसे का पारा जो बस फट नहीं वाला था वो अब एक तम से ठंडा हो गया जिसके बाद मैंने अपनी बीवी संध्या को आवाज दे संध्या के आते उस मेल्ड ने मुझे अंदर जाने को कहा जिसके बाद मैं घर के भीतर चला आया फिर कुछ देर के बाद संध्या हाथ में एक काली रंग का काटोरा लेकर आई और बोली पूर्णी मा ने कहा है कि इस काटोरे में कच्छा दूद भरके घर के चोकट के बाहर रखना है अगर सुआई काटोरा खाली मिला तो अपना पुलकित बिल्कुल ठीक हो जाएगा दोस्तो वैसे तो मुझे इस बात पर जरा सा भी यकीन नहीं हो रहा था पर उस नर्स ने जैसा कहा था कि पूर्णे माही मेरे पुलकित की जान बचा सकती है ऐसे में हमने ठीक वैसा ही किया जैसा कि उस मेड़े ने करने को कहा था संध्या ने रात के त्रेमा पहर यानि की तीसरे पहर के सुरू होते ही संध्या नोस काली कटोरी में कच्चा दोध भर कर चोखट के बाहर रग दिया और मन ही मन ये दूआ करने लगी कि ये टोटका किसी तरह काम कर जाए उस रात हमारी आँके बेसुत पड़े पुलकित पर ही जमी रहे रात कहराती रहे और इसी बीच कब हम सब की आँक लग गई पताई नी चला फिर जब सुबा मेरे कानों में पुलकित की आवाज पड़े तो मेरी आँके खुले आखे खुलते मेनी नजर पुलकित पर पड़े जो संध्या को उठाती हो कह रहा था मा मुझे बहुत भूक लग रही है कुछ खाने को दे दो पुलकित को होस में देखकर संध्या भावुक हो गई संध्या पुलकित को गले लगा कर चूमने लगी आखिर कार उपर वाले की किरपा से बहुती बुरा वक डल चुका था और फिर इसी बीच सुनेना वो काली कटोरी ले आई जो पिछली राद चोखट के बाहर रखी थी जो कि अब खाली थी जैसा कि उस मेड़ ने कहा था ठीक वैसा ही हुआ पुलकित अब काफी ठीक लग रहा था और महच कुछी दिनों में पुलकित पहले जैसा हो गया था फिर इसी बीच मैने और संधिया ने उस मेड़ को सुक्रिया करने की सोची पर वो फिर कभी भी ने दिखी यहां तक कि जब संधिया फ्लैट नमबर जीरो वन जीरो वारे से बात करने गई तो उन्होंने दरवाजा ही ने खोला कुछ दिनों तक तो यह बात हमें भी खटकी पर बीचते वक्त के साथ यह बात चेहन के किसी कौन में दफनसी हो गई हमारी लाइफ एक बार फिर से नॉर्मल हो चुकी थी पर कभी कभी ऐसा लगता था कि मुझे यह पूइडिमा अपार्टमेंट छोड़ देना चाहिए पर यह बस मेरा ख्याल भरी था जिस पर मैंने कभी इतना जोरी ने दिया बीचते वक्त के साथ हमारी जिन्दगी की गाड़ी फिर से जोरो सोरो से चलने लगी इस बास से बेखबर की मेरा पूरा परिवर मुसीबत के उस भवर में फस गया है जिससे निकलने का एकी जरीया है और वो है मौत दरसल पुलकित के ठीक होने के कुछी महीनों बाद पुलकित की माँ यानि कि मेरी धरम पतनी संध्या को उसके पीहर वालों ने बुलवा लिया पर अपनी पीहर निकलने से पहले जब संध्या ने मुझसे उस काली कटोरी में दूद भर कर चोखट के बाहर रखने को कहा तो मैं ये जानकर हैरान हो गया कि संध्या अभी भी वो दूद से भरा काडोरा घर के चोखट से बाहर रख रही है जबकि पुलकित को ठीक हुए कई महीने हो चुके थे इससे पहले में संध्या से इस बारे में कुछ पूस्ताज करता कि संध्या मेरी बेटी सुनेना के साथ अपने पीहर के लिए निकल गई संध्या और सुनेना के जान के बाद मैं भी अपने काम काज में इतना बीजी हो गया कि संध्या की बाद दिमाग से निकल गई और जब सुभा में उठा तो मैंने नोटिस किया कि पूरे कमरे में अजीब सी गंद फैली हुई है फिर जब मैंने गौर किया तो मैंने पाएगी वो गंद पुलकित के कमरे से आ रही है मैं फॉरेनी पुलकित को आवाज देते हुए उसके कमरे की तरब बड़ा और जब मैं पुलकित के कमरे में दाखिल हुआ तो मेरी चीक निकल गई दरसल पुलकित के बिस्तर पर बेहसाब कीडों का धिल लगवा था जिनसे वो अजीब सी गंदा रही थी फिर जैसे मैं बिस्तर के करीब पहुँचा तो मैंने पाए कि वो सारी कीड़ पुलकित के मुह, आंक और उसके कानों से बाहर निकल रहे हैं उन सभी कीडों ने पुलकित को अंदर से खाके खोकला कर दिया था अपने बेटे का ये हाल देखकर मैं अपना सुध खो बैठा था मैं तो ये भी नहीं समझ रहा था कि जो मैं देख रहा हूँ वो हकीकत भी है या फिर मेरा कोई बुरा सपना फिर इसी बेज घर की डोर बैल बजी और जब मैंने दरवाजा खोला तो सामने वो ही मेड खड़ी थी जिसने पुलकित की पिछली बार जान बचाई थी इससे पहले में उस मेड से कुछ कहता कि वो बोली अपनी मैडम जी को कॉल करूं साहब उसकी ये कहती मैं संधिया को कॉल करने वाला था कि इतने में ही संधिया का कॉल आ गया मेरे कॉल रिसीव करते ही संध्या बोली अरे तुमने दोद भरके वो काले कटोरा घर के बाहर रखा था के नहीं संध्या ने जब उस काले कटोरी की बात कही तब जाकर मुझे याद आए कि मेरे से कितनी बड़ी भूल हो गई है फिर जब आगे संध्या रोते बोली सुनेना सुबह से खुन की उल्टिया किये जा रही है तो ये सुनकर मेरे पैरो तले जमीनी किसक गई मैं अपने बेटे को तो पहले ही खो चुका था और अब मैं अपनी बेटी सुनेना को किसी भी सूरत में खोना नहीं चाता था आप चिंता मत करो बिटिया को कुछ नहीं होगा अब इतना बोलकर वो वहां से चली गई अभी मैं वहां से उटकर घर के भीतर ही आया था कि तबी पीछे से उसी मेड़ ने आवाज देते हो कहा ये लो साहिब इस कपड़े में पुलकित बावा की लास को लपिट कर मुझे दे दो उस मेड़ के इतना कहते ही मैंने उस पर भलक तो कहा तुम कहीं पागल तो नहीं हो गई हो भला मैं तुम्हें अपने बेटी के लास क्यों दे दूँगा जिस पर वो मुझे जवाब देते हो बोली साहिब अगर आप अपनी बेटी की जान की खेरियत चाहते हैं तो चुप चाप अपने बेटी के लास मुझे दे दो और उस मेड को थमाते हो कहा बस किसी भी तरह से मेरी बेटी को कुछ नहीं होना चाहिए जिस पर वो बोली कुछ नहीं होगा तुमारे सुनेना को तुम बस यह बात किसी से मत कहना और नहीं यहां से भागने की सोचना अब यह बोलकर वो मेड मेरे बेटी की लास को लेकर चली पर यह तो पता ही नहीं था कि आकरी ये सब हमारे साथ ही क्यों हो रहा है पर इतना तो अंदाजा होई गया था कि हो ना हो वो मेड़े इन सब की जिम्मेदार है खेर पर ये वक्त जल्दबाजी देखाने का नहीं बलकि सोच बूस से काम लेने का था इसलिए सबसे पहले मैंन अपने असांत मन को सांत किया और सोचने लगा इस समझिया का समाधान और تभी मुझे उस नर्स का ख्याल आया जिसने कहा था कि पूर्णिमा ही मेरी मदद कर सकती है और हुआ भी वैसा ही यकिनन वो नर्स मेर पूर्णिमा के बारे में कुछ ना कुछ तो जरू जानती होगी लिहाज ने सब सोच बिचार के बाद मैं तुरंट उस नर्स से मिलने उस अस्पताल में पहुँचा जहां वो पिचली बार मिली थी पर संजोक से वो नर्स मुझे मिल भी गई पर उस वक्त उसने पूर्णिमा के बारे में कुछ भी बताने से इंकार कर दिया साथ ये भी हेदायत दे कि पूर्णिमा जैसा कहती है वैसा ही करो नहीं तो अंजाम बहुत ही भयानक होगा बरहाल मैं चुपचाब घर लोटाया और घर पहुचने पर पता चला की सुनेना और संध्या लोटाये है सुनेना को ठीक देखकर जहां मुझे थोड़ी राहत मिली तो वही संध्या की नजरे पुलकित को खोज रही थी उस वक्त मैंने संध्या को पुलकित के बारे में सचना बता के ये बता दिया कि वो अपने दोस्त रविंद्र के घर गया हुआ है इसी बीच सुनेना ने मेर से कहा पापा वो मेर आई थी और फिर से एक और काला कटोरा दे गई सुनेना की ये बात सुनते ही मैं समझ गया की अब आगे क्या होने वाला है अभी मैं इनी सब उल्जुनों में उल्जा हुआ था कि इसी बीच एक अन्नोन नमबर से कॉल आया फिर जब मैंने कॉल उठाया तो कॉल पर वो ही नर्स थी जिससे मैं मिलने गया था फिर जब मेरे उससे बात हुई तो उसने मुझसे कहा कि अगले साथ दिनों तक ये पता लगाए कि कच्चे दोज सबरे उस काले कटोरे का दूद कौन पीता है ये पता चलने के बाद ही वो नर्स हमारी कोई मदद कर पाएगी उस नर्स की कौल की बज़े से मेरे थोड़ी आज़ बंद तो गई थे पर सब कुछ अंधेरे में ही लटका हुआ था खेर नर्स से बात करने के बाद अब मेरा पूरा ध्यान उस काटोरे पर ही टिक गया था फिर जैसे तीसरे पहर के सुरू होते ही संध्या ने वो दोट से भरा काला काटोरा घर के चौकट के बाहर रखा तो उसके फौरणी वादी मैंने अपने मॉबाइल में वीडियो रिकॉर्डिंग मोड स्टार्ट करके बाहर वाले गमले में इस तरह छपा दिया कि उस काले काटोरी की रिकॉर्डिंग होती रहे मॉबाइल फौन को सेट करने के बाद मैं इंतजार करने लगा सुबह के होने का फिर जब सुबह मैंने अपने मॉबाइल फौन की वीडियो रिकॉर्डिंग देखी तो मैं दंग रह गया दरसल वीडियो में जिसने उस काले कटोर से दोध पिया वो कोई और नहीं बलकि मेरी बेटी सुनेना ही थी जबकि सुनेना तो कमरे से बाहर निकली भी नहीं थी पर ऐसा कैसे हो सकता था मैंने फॉरे नियुस नर्स को कॉल किया और ये बात बता दी मेरी पूरी बात सुनते उस नर्स ने कहा आप अपने जिगरा थोड़ा मजबूत कर लो सर क्योंकि जो मैं आपको करने को कहूंगी उसे करने से अच्छा आप मर जाना पसंद करेंगे इसके बाद उस नर्स ने कहा आज आप सबकी आखरी रात है पर अभी भी एक मौका है आपको आज रात उस काले काडोर में कच्छी दूद की जगे अपनी बेटी का खोन भर के रखना होगा साथ ही अपनी बेटी को आपको जंजीरों से बांद के घर का एक एक रूम बंद करना होगा इसके बाद अपनी बीवी के साथ पूर्डिमा अपार्टमेंट छोड़कर मेरे घर आ जाना अगर आप मेरे घर सही सलामत पहुँच जाते हैं तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि आगे क्या करना है इतना बोलकर उस नर्स ने फोन काड़ दिया और उस नर्स से बात करने के बाद मैं बड़े ही तुविधा में पड़ गया आखिर मैं अपने खुद की बेटी के साथ भला ऐसा कैसे कर सकता था क्योंकि वो ही तो ले दे के अब मेरी एकी दुनिया थी मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ कि तभी मेरी बदहवास बड़े चहरे ने सुनेना का ध्यान खीज लिया और जब सुनेना ने मुझे अपनी कसम देते हुए सब कुछ सच-सच बताने को कहा तो मैंने उसे सारी बात बता दे मेरी बात सुनने के बाद सुनेना के आँखों में आशु छलक आए सुनेना मुझे लिप्टे वे बोली आप लोग अपनी जान बचा लो पापा सुनेना के इतना कहते ही मैं भी रो पड़ा वही संध्या के कानों में हम दोनों बाप बीटी के रोने की आवाज पहुँची तो वह बोली क्या हुआ आप सबको अभी संध्या ने इतना कहा ही था कि तभी सुनेना ने कहा कुछी नहीं मा वो पुलकित तुमें रोविंदर के घर पर बुला रहा है वो भी अभी तुम जल्दी से जल्दी जाकर देखो पतानी पुलकित को क्या हुआ है पतानी भी तरह अपने पासी रोके रखने को कहा जब तक कि मैं खुद ना जाओ संध्या को लेने अभी मैं फोन पर बाती कर रहा था कि इतने में ही सुनेना ने उस काले कटोरे को खुन से भर दिया और मुझे थमाते बोली ये लो पापा जिसके बाद मैंने सुनेना को जंजीरों से बांद कर उसके कमरे में बंद कर दिया और रात के तीसरे पहर के सुरू होता ही मैं वो खुन से भरा काला कटोरा अपने घर के चौकट के बाहर रखके सीधे रविंद्र के घर पर पहुँचा जहाँ पर संध्या थी संध्या को वहाँ से लेने के बाद मैं पहुचा उस नर्स के घर जहाँ पर उसने बताया कि तेरा महेनी की मौहलत है तुमारे पास इस बीज तुम अपने बेटी सुने न और खुद को पूर्णिमा के जाल से बचाने की कोसिस कर सकते हो उस नर्स के इतना कहते ही मैंने उस नर्स से पूचा बताईए मुझे क्या करना होगा अपने परिवार को बचाने के लिए मेरे सवाल का जबाद देते हुए वो नर्स बोली मुझे ये तो नहीं पता कि पूर्णिमा के कहर से बचा जा सकता भी है या नहीं पर ये पता है कि पूर्णिमा को किस से डल लगता है और एक वो ही है जो इस घड़ी में तुमारे मदद कर सकती है उस नर्स के ये कहते ही जब मैंने उस से पूचा कौन है वो और वो कहा मिलेगी तो उस नर्स ने जवाब देतुए कहा वो कोई और नहीं बलकि पूर्णिमा की सौदेली दादी है गोदनी जिने सब लोग गोदनी माई कहकर पकारते हैं और वो पूर्णिमा से भी कहीं ज़्यादा सक्ति साली है जिनसे तुम्हें मदद लेनी होगी पर वो ऐसे ही तुमारी मदद नहीं करेगी पहले तुम्हें गोदनी माई का शीष्य बनना होगा और जब तुम्हें वो अपना सीष्य का दर्जा दे देंगी तब जाकि तुम गोदनी माई से अपने और अपने परिवार की खेरियत के लिए अरजी लगा सकते हो जिसके लिए तुम्हें यहां से 90 कोश दूर चिर्मुडे के समसान 10 खनी जाना होगा जहां गोधनिमाई एक पड़े से पभूल के पेड़ के नीचे रहती है दोस्तो अभी वो नर्स खोधनी माई के बारे में बता ही रही थी किसी बीच मेरे बगल में बैठी मेरी बीबी संद्या लोने लेगी संद्या को रोता हुआ देखकर मैं समझ किया की अब संद्या को सब को सच-सच बताना होगा लिहाजन मैंने संद्या से कहा संधिया तुम अपना दिल कढ़ूर कर लो क्योंकि जो तुम्हें मैं बताने वाला हूँ वो सुनते ही तुम्हारी आदी दुनिया उसी पलो जड़ जाएगी अब ये बोलने के बाद मैंने संधिया को सारी बात पता दी संधिया को जैसे ही पलकित की मौत के बारे में पता चला तो ये पता चलते संधिया को बहुत ही गहरा सदमा लगा और वो उसी वक बेहोश हो गई फिर जब कुछ देर के बाद वो होश में आई तो पलकित पलकित चिलाने लगी संधिया को यो पुलकित पुलकित चिलाते देख मेरे भी जखम ताजा हो गए थे पर मुझे तो अभी भी अपनी बेटी की चिंता थी लिहाज जिन मैंने संधिया को बहुत समझाने की कोसिस की पर वो ऐसे बढ़ताओ कर रही थी कि मानू में वहां हुई नहीं वो तो सिर्फ पुलकित की ही रट लगाई हुए थी फिर इसी भी संधिया एक बार फिर से बिहोस हो गई और फिर जब संधिया को दोबारा होश आया तो एक बार फिर पुलकित बेटा पुलकित बेटा बोलते हुए बेहोश हो गई, और फिर दोबारा होश में इने आई आनन फानन में, मैं संध्या को असपताल लेकर गया जहां डॉक्टर ने कहा देखिए सद्मी के वज़य से संध्या कौमा में चली गई है संध्या के कौमा में जाने की ख़बर सुनकर मेरे तो पैरतले जमीनी किसक गई पता नहीं मेरे कौन से पाप का हिसाब किया जा रहा था पहले बेटा खोया फिर बेटी को उस मनुस पूर्णिमा अपार्टमेंट में मजबूरन जंजुर से बांध कर आना पड़ा और अब संध्य कोमा में है एक के बाद एक अपने परिवार के सभी सद्य सुके खोने के चलते मेरा मानसिक संतुलन काफी हिल चुका था अब मेरा दिल हर वग बेचैन रहता जिसके चलते में कैई रातों तक जगा ही रहा फिर जब उस नर्स ने ये विश्वास दिलाया कि अभी भी मेरे पास एक मौका है अपनी बेटी और बीवी को बजाने का तब जाके मैंने ठान लिया कि अब किसी भी सूरते हाल में मैं अपनी बेटी को नहीं खोंगा और ये सोच कर मैंने उस नर्स से कहा जब तक मैं न लोटूं तब तक आप मेरी संध्या का ख्याल रखना ये बोलकर मैं निकल पड़ा चिरमुंडे के समसान दस्खनी की ओर गोधनी माई से मिलने क्योंकि चिरमुंडा यहां से 290 किलमेटर दोर था साथी कोई डारेक्ट सर्विस भी नहीं थी लिहाजन मुझे पहले 200 किलमेटर के लिए ट्रेन से सफर करना पड़ा फिर ट्रेन की जर्णी के बाद मेरी उदले बस टीपो के लिए अगले 8 किलमेटर के लिए बस पकड़ी और अंत में सरुंग से चिरमुंडे के लिए आटो जब मैं चिरमुंडे पहुंचा तो तब तक सूरज ढल चुका था और अभी भी मेरा सफर खतम ने हुआ था क्योंकि मुझे चिरमुंडे के दस्खनी समसान जाना था कैर मैं उस अंजान जगह पर लोगों से पूस्ता पास था आखिरकार में उस समसान तक पहुँची गया जहां पर गोधनी माई रहती थी जब मैं दस्खनी समसान में दाखिल हुआ तो तब तक काफी अंधेरा हो चुका था पर उस समसान में कुछ धोदू चलती चिताओं के चलते उस अंध्यारी रात में भी वहां काफी रोशनी थी पर वहां कोई भी जिन्दा इंसान मौजूद ही ने था चारों तरफ गहरी खामोशी में लिप्टी मनूसियत फैले हुई थी पर मेरी नजर नो इस बड़े से बभूल के पेड़ को खोज रही थी जिसके बारे में उस नर्स ने कहा था कि गोधनी माई समसान के एक बभूल के पेड़ के नीचे बैठी मिलेगी पर जहां तक मैं देख पा रहा था वहां तक कोई बभूल का पेड़ नजर ही ने आ रहा था फिर काफी देर तक नजर उस समसान में घुमाने के बाद जब मुझे गोधनी माई ने मिली तो मज़े एक पल को लगा की साइद में किसी गलत समसान में आ गया हूँ लिहाचन मैंने वहां से निकलने की सोची अभी मैं उस समसान से बाहर आने के लिए चला ही था किसी बीच मेरी नजर एक औरत पर गई जो उन जल्ती चिताओं में से लास को बाहर खीच रही थी हैरानी वाली बात तो ये थी कि उस औरत को देखते हुए आग से कुछ फरकी नहीं पड़ रहा था वो अपने हाथों से बड़ी आसानी से उन जल्ती चिताओं में से शब को बाहर खीच ले रही थी उस औरत को ऐसा करता देख मुझे समझने में देरी नहीं लगी कि हो ना हो ये ही गोधनिमाई है लिहाज नमें उनका नाम लेत हुए उनकी तरफ बड़ा गोधनिमाई गोधनिमाई अभी में उनके कुछ करीबी पहुचा था कि तबे उस औरत ने गरस्तुए कहा मरना नहीं चाहता तो अभी भाग जाए यहां से नहीं तो इसी आग में भूंच कर रखा जाओंगी उस औरत की गरज इतनी भयानक और दिल थर्रा देने वारी थी कि मेरे कदम उसीपल जमीन से ऐसे चिपक गए कि अब ना तो मेरसे आगे बड़ा जा रहा था और नहीं पीछे हटा जा रहा था उस वक्ड़का आलम ये था कि मेरा मुह तक सिल चुका था मसलन मेरे मुह से कुछ भी निकल नहीं रहा था वहीं मेरे वहाँ ऐसे खड़े रहने के चलते गोधनी माई का कुछी देर में पारा फट पड़ा और उन्होंने उस जलतुई चिता से एक दहतुई लकड़ी उठाई और मेरे उपर फिक कर मारी वो देखतुई लकड़ी सीधे मेरे सिर पर आकर लगी जिसके चलते मैं उसी वक्त नीचे गिर पड़ा और मेरे नीचे गिरते ही आँखो के आगे धिरे-धिरे अंधेरा पसड़ने लगा और फिर कुछी देर में मैं बिहोश हो गया फिर जब मुझे होश आया तो तब तक सवेरा हो चुका था और मैं जमीन पर ओंधे मूँ पड़ा हुआ था फिर जब मैं करवट लेते हुँ पल्टा तो मेरी नजर सामने कैसारे पुराने संदूक पर गई जिनके उपर कोई बैठ हुई नजर आई पर वो कौन थी ये तो प को देखा तो मैंने पाए कि वो गोधनी माई है ये पता चलते ही मैंने फोरणी उनके आगे हाँ जोड़ती हुआ माई किरपा करके मुझे आप अपना दास बना लो मैं आपकी सेवा करना चाहता हूँ अभी मैंने इतना ही कहा था कि तभी गोधनी माई ने कुछ कोईले के टुकडे मेरी तरफ फेकती हुए कहा ले खा ले इने तुझे भूग लगी होगी मेरे सामने पड़े उनकोईले के टुकडों को देखकर मैं इस सोच में पड़े गया कि आखिर इनकोईलों को कैसे खाय जाए अभी मेरी नजर उनकोईलों के टुकडों परी थी कि तभी गो पर में ही मेरा पूरा बदन ठंडा पड़ गया मैं समझ गया कि गोधनी माई का कहा बिना किसी देरी के फॉरेन ही करना होगा लिहाजिन मैंने फॉरेन ही उन कोईलों के टुकडों को जट से उठा कर खाने लगा अभी मैंने उन कोईलों के टुकडों को खाना ही शुरू किया कि तभी मुझे एहसास हुआ कि उन कोईलों के टुकडों का स्वाद कभी गुलाब चामन तो कभी चले भी तो कभी किसी दोसरी मिठाई जैसा लग रहा है मतलब कि हर बाइट में उन कोईले के टुकडों का स्वाद बदल जा रहा था जिसके चलते मैंने उन कोईलों के को खतम ही किया था कि तभी गोधनी माई ने और बहुत सारी कोईले के टुकड़े मेरे आगे फेक दिये वहीं अब तक मैं उन कोईलों के स्वाद में इतना जादा खो चुका था कि मेरा पूरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ खाने में लगा रहा मजे ये तो पता नहीं मैंने कितन नहीं दे रहे थे अभी मैं अपने हच से जादा फूले पेट को देख रहा था कि तभी पेट में दर्द हो गया वो दर्द इतना जोरदार था कि मैं तुरंती जमीन पर लेट गया मैं डर के मारे चीकता चिलाता रहा और वहीं गोधनी माई मुझे दर से तरपता देख जो पूर जोर से ठाके लगाने लगी उस नर्स ने ठीकी कहा था कि गोधनी माई पूर निमा से भी कहीं जादा करूर है फिर इसी भी जब मेरे पेट का दर्द परदास बाहर हो गया तो मैं उस भीशर दर्द के चलते वहीं पर बिहोश हो गया पर जब मुझे दोबारा होश आ गय थी पर मेरा पेट वैसे ही फूला हुआ था और साथ उसका दर्द भी बना हुआ था मुझे ये तो याद नहीं कि मैं बीते दिनों में कितने बार बिहोश हुआ और फिर होश में आया पर जब भी आँख खुलती तो मुझे गोधनी माई मेरे लाचारी और बेवसी पर ह गड़ती बोली तेरी तो बड़ी सकत जान है जो अभी तक तु मरा नहीं चल ऐसा कर एक मुठ्टी मिट्टी खा ले सब ठीक हो जाएगा गोधनी माई की ये कहने पर मैंने फौरनी जमीन खरोची और उस मिट्टी को खा लिया हालांकि मुझे गोधनी माई पर विश्वास तो नहीं था पर इसके इलाबा मैं करता भी तो क्या मिट्टी के खाते मेरा पेट का दर्द एक तम से चूमंतर हो गया पेट के दर्द के ठीक होते ही मैं गोधनी माई के पैरों में गिर पड़ा और फिर एक बार फिर से उन्हें मुझे अपने साथ रखने के लिए गौहार लगाने लगा पर अच्छी बात तो ये थी दोस्तो कि इस पार गोधनी माई मान भी गई तब ही उन्होंने कहा ठीक है तू मेरे साथ रह सकता है पर तू वही करेगा जो मैं कहूंगी जिस पर मैंनोंने जबाब देतु कहा जी बिलकुल आप जो कहेंगी मैं वैसा ही करूँ रहता वहां गोधनी माई जादा तर अपना समय उन्ही संदूकों पर बैठे बैठे गुजारती और इसी तरह तक्रीबें चार महीने बीत गए और इन बीते चार महीनों में मैंने गोधनी माई की दिल से सेवा की जिसके बदले गोधनी माई मेरी गुरुमा बनने को राजी हो गई पर जब उन्होंने मुझे तंतर साधना की पहली सर्थ बताई तो मेरा दिल धर्रा उठा दरसलों की पहली सर्थ के अनुसार मुझे एक ऐसी औरत का कलेजा गोधनी माई को भेंट करना था जो प्रस पीडा के चलते मरी हो और उसका शिशू उसके पेट में ही हो और यही वज़ा थी कि ये सुनकर ही मेरे हाथ पेरों की नसे धिली पढ़ने लगी थी ऐसे में मैं इस काम को भल कड़े तेरे लोटने की रहा तक रही है जिन में तो उसे बांद कराया था गोधनी माई की ये कहते ही मेरे नसों में बिजली कौंद गई और उसी पल मैंने गोधनी माई से कहा नहीं मैं बिलकुल नहीं भूला हूँ अपनी सुनेना को आप मुझे बस इतना बता दो कि ऐसी कलेजन निकालत हुए कोई देख ना ले दोस्त अब गोधनी माई के कहे अनुसर में उसी वक निकल पड़ा उस दिसा की ओर बिना तेरी किये हलांकि वो रातरी का तीसरा पहड़ता चारों तरफ गहरी खामोसी और संसनी बहती हवाओं ने एका लगी महुल बना के रखा था खर में उस औरत की तलास में चलता रहा और जब मैं ऐसे ही चलते-चलते किसी बस्ती के पास पहुँचा तो मुझे किसी की करहने की आवाज सुनाई पड़ी और जब मैं उस आवाज की ओर गया तो मुझे चोहराहे की बीचों बीच कोई एक खंबे से बना हुँँ दिखा फिर जब मैं उसके करीब पहुचा तो मेरी आँखे बड़ी हो गई, दरसल वो एक गरवती औरत थी, जो अभी आदमरी हालत में उस खंबे से बंदी पड़ी करा रही थी, अभी मैं उसके करीब खड़ा, उसकी और देखतो है सोची रहा था, क्या ये वही औरत है, जिसकी मु मुझे देखा, तो वो चीक तो बोली, मैंने कुछ नहीं किया, मुझे जाने दो, नहीं तो मेरा बच्चा मेरे पेट में मर जाएगा, अभी उस औरत ने ये कहा ही था, कि तभी वो दर्द से छट पटाने लगी, और कुछी देर में रक्त श्राफ शुरू हो गया, जिसके चलते वो खंबे से बंदी गर्वती औरत, और भी जादा दर्द से तडपने लगी, जहां एक और वो दर्द से तडप रही थी, तो वही मैं वहाँ पर खड़ा, बस उसके मरने की रहा देख रहा था, और फिर जब उस औरत ने मेरी आँखों के सामने दम तोड़ा, तो मैं उस औरत का कलेजा निकालत हुए, देखना ले, चारो तरफ निगाहें घुमाने के बाद, जब ये साफ हो गया की, वहाँ कोई भी मौजूद नहीं है, तो मैंने वही सड़क के किनारे पड़ी फुटी वी काँच की बतल उठाई, और उसकी मदद से मैंने उस औरत की सीने स के और बढ़ने लगे, वहीं वो काला कुत्ता मुझे पीचे हटता दे और भी आकरामक हो गया, और मेरे पर जपटने वाला था, कि उससे पहले मैंने उस फुट वे काँच की बतल को उस काले कुत्ते पर फिक कर मारा, किसमत से वो उस कुत्ते के सीधे माथे पर जा लगा, और बोतल के लगते वो कुत्ता, वहां से भाग गया, उस कुत्ते से पीचा छोडाने के बाद, मैं वो कलेजा लेकर पहुँचा, गोधनी माई के पास, और जैसे मैंने वो कलेजा गोधनी माई के हाथ में दिया, तो वैसे उनके चहरे पर अजीब से मुश्करहट आ गई, अभी मैं उनके चहरे की और ही देख रहा था, कि तभी अचान की गोधनी माई, गुस्से से बोली, तेर से कहा था न, कि कलेजा निकालते वक्ट कोई तेर को देखना ले, गोधनी माई के इस सवाल करते, मैंने उन्हें जवाब देते हैं कहा, हा माई, मैंने तो ऐसा ही किया कलेजा निकालते से मैं किसी की भी नजर मेरे उपन नहीं पड़ी मैंने अभी इतना ही कहा था कि तबी गोधनी माई तिल मिला उठी और गरस तो बोली फिर ये कौन है जो तेरे पीछे पीछे यहां तक चला आया गोधनी माई के मेरे पीछे इशारा करते ही मैं पीछे पल्टा ये देखने के लिए की आखिर वो कौन है जिसने मुझे कलेजा निकाल तो देख लिया जैसे मैं पीछे पल्टा तो मैं उस काले कुट्टे को वहां देखकर दंग रह गया उस काले कुट्टे को देखते मैंने गोधनी माई से कहा ये तो कुता है माई, कोई इंसान नहीं, जिस पर गोधनी माई ने कहा, इंसान होता, तो उसे मैं अभी मार देती, पर ये तो काल है तेरा, पता नहीं कभी ये तेरा अंत कर दे, अभी गोधनी माई ने इतना ही कहा था, किसी बीच वो काला कुता वहां से भाग गया, उस कुत में आने वाले हर सब का कोई ना कोई भाग चुरा कर मुझे ही देना होगा और मैं हर अंके बदले तुझे वो शक्ति दूंगी जिसकी मदर से तू अपनी बीटी को बचा पाएगा गोधनी माई के आशवासन देने के बाद मैं ठीक वैसा ही करने लगा जैसा कि उन्होंने कहा था मैं हर रोज शमशान में जलने वाले शवो पर घात लगाए रहता और जब भी मौका मिलता मैं उन शवों का कोई ना कोई अंग निकाल लेता और गोधनी माई को सौप देता जिने गोधनी माई चाटकर अपने संदूक में रख लेती ऐसे ही करते करते अब मुझे नौ म दूख खोली और उसमें से एक औरत का कटा हुआ सिर बहर निकालते बोली ये पूइन मा की मा का सिर है तुम ये लेकर मेहंतुर हाईवी के बीचो बीच खड़े हो जाना एक ट्रक आके तुमारे पास रुकेगी वो ट्रक वाला कोई और नहीं बलकि पूइन मा का छोटा भा तो तुम ये सरों से दे दे ना गोदनी माई के कहे अनुसार मैं उसी वक्त वो कटा हुआ सर लेकर उस हाईवी की तरफ चल पड़ा जहां से वो ट्रक गुजरने वाला था फिर जब मैं हाईवी पर पहुँचा तो मैं गोदनी माई के कहे अनुसार उस हाईवी के बीच बी ये साफ जाहिर था कि वो मेरा सीना फाल कर मेरा दिल बाहर निकाल लेगा पर जब वो मेरे करीब पहुँचा तो उसे बहुत ही जोर का जटका लगा और वो जटका इतना जोर का था कि वो मुझसे काफी दूर जाकर गिरा पर उसे खनोस तक नहीं आई और वो और भी जादा ज ठला गया और एक बार फिर मेरी तरफ बड़ा पर इस बार भी उसे जोरदार जटका लगा और फिर से वो काफी दूर जाकर गिरा पर साइद उसकी मोटी बुद्धी में अभी तक ये समझ में ने आया था कि वो मेरे करीब ने आ सकता लिहाजन वो काफी देर तक मेरे पर हमला करता रहा और जटके खाता रहा फिर जब वो हमला करके ठक गया तब जाके मैंने उससे कहा मुझे मेरी बेटी लाके दे दो और अपनी मा कसल ले जाओ अब मिरी ये बात जैसे उसके कानों में पड़ी तो वैसे उसने हमला करना बंद कर दिया और बड़ी ही भारी आवाज म रात से सुबा हो गई पर वो नहीं लोटा पर मैं अपनी जगह से हिला नहीं इस सुमीद में की वो आएगा ही पर वो नहीं आया लेकिन दोपैर के ठीक बारा बजे मुझे उस हाइवे पर पूर्णिमा आती हुँ दिखी और उसके साथ ही मेरी बेटी भी थी पूर्णिमा ने मेरी बेटी मुझे सौपते हुँ कहा आस तो तू बजगिया पर तेरी ये खुशी जादा दिन तेरा साथ नहीं देगी और ये बोलकर उसने अपनी मा का वो कटावा से मेर से ले लिया और वहां से वो चली गई दोस्तो उस वक्त तो मुझे अपनी बेटी की पाने की खुशी इतनी जादा थी कि मैंने पूर्णिमा की बात पर इतना ध्यान ने दिया खर इसके बाद जब मैं अपनी बेटी सुनेना को लेकर संध्या के पास आ रहा था कि रास्ते में अचाने की गोधनी माई मिल गई उनके हम पर नजर पड़ते उन्होंने कहा तेरी बेटी मिल गई ना अब जा तेरी बीवी को भी होश आ जाएगा पर ये ध्यान रहे कि होश में आने के बाद जब वो खाने को जो भी मांगे वो ही देना उसके सबा कुछ भी नहीं और हाँ उस काले कुटे से हमेसा साबधा रहना ये बोलकर गोधनी माई वहां से चली गई फिर जब मैं सुनेना के साथ अस्पताल पहुचा तो संद्या सच में होश में आ गई संद्या होश में आते ही बोली मुझे प्यास लगी है मुझे पीने के लिए खून दो संद्या के मुझे ये सुनकर मैं समझ गया कि मुसीबत अभी भी मेरे गले ही पड़ी है जिसके बाद से मैं संद्या को जिंदा रखने के लिए आज तक खूनी पिला रहा हूँ पर मेरी बेटी सुने ना भी कुछ महिनों के बाद अचानकी किसी कुत्ते का शिकार हो गई जिसके चलते उसकी भी मौत हो गई दोस्तो आज मैं एक आजीब सी उल्जनों से गहरा हुआ हूँ पता नहीं मेरे साथ ये क्यों हुआ आखिर मैंने वो कौन से पाप किये थे जिनको मैं आज भी जेर रहा हूँ तो दोस्तो इस कहानी में बस इतना ही कहानी आपको पसंद आई हो तो वीडो को लाइक शेर कमेट जरू कर दें तो मैं आपका दोस्त राजकमर जल्द ही मिलूँगा ऐसी एक और दर्दनक कहानी के साथ तब तक के लिए बाई एंड टेक केर